nagpur शहर के सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में कोबरा सांप निकलने के बाद अब शहर के केडीके कॉलेज में तीन फुट का कोबरा सांप निकलने की घटना सामने आई है, जिससे छात्रों में दहशत का माहौल दिखाई दिया।
nagpur में केडीके कॉलेज में उस वक्त हड़कंप मच गया जब कॉलेज परिसर में कोबरा प्रजाति का खतरनाक सांप निकल आया, जिसके बाद स्नेक कैचर को बुलाकर सांप को बड़ी मशक्कत कर पकड़ लिया गया। बुधवार को केडीके कॉलेज के सिविल लेबोरेटरी में ये सांप घुस आया। वहीं मौजूद स्टाफ ने जब कोबरा सांप को देखा तो वे दहशत में आ गए। इसके बाद स्टाफ ने तुरंत वाइल्ड लाइफ वेलफेयर सोसाइटी के नीतीश भांदंकर से संपर्क किया। काफी खोजबीन के बाद सांप अलमारी के नीचे दिखाई दिया। कड़ी मशक्कत के बाद सांप को पकड़ने में सफलता हासिल की गई। इस तीन फुट के कोबरा सांप को किस तरह रेस्क्यू किया गया, इस दृश्य को आप साफ INBCN NEWS द्वारा दिखाए जा रहे इस वीडियो में देख सकते हैं। बताया जा रहा है कि कॉलेज के आसपास नाला बहता है और यहीं से सांप निकलकर कॉलेज कैंपस में पहुंच गया होगा, इसकी संभावना जताई जा रही है। सांप तीन फुट लंबा और ब्राउन कोबरा जाति का है, जिसके सिर्फ एक दंश से मौत की आशंका हो जाती है। हालांकि गनीमत रही कि लैब में कोई भी छात्र उस वक्त मौजूद नहीं था। आपको बता दें कि इससे पहले भी शहर के सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में भी चार फुट का कोबरा सांप निकल आया था, जिससे अस्पताल में मरीजों के बीच दहशत का माहौल बन गया था। केडीके कॉलेज में इस तरह का ये दूसरा मामला है। गनीमत रही कि दोनों ही मामलों में किसी भी प्रकार की अनहोनी नहीं हुई। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।